Dustin Poirier का ये कहना है कि UFC 302 में इस्लाम महाचेव से फाइट करने से पहले उनकी रिब्स में चोट लग गई थी और ट्रेनिंग कैंप के टाइम पे वो रेसलिंग प्रैक्टिस नहीं कर पाए थे, जिसके कारण उनकी थोड़ी बहुत परफॉर्मेंस यहाँ पर अफेक्ट हुई उस फाइट के अंदर। तो क्या सच में Dustin Poirier को यहाँ पर इंजुरी थी और अगर इंजुरी नहीं होती तो क्या ये फाइट का रिजल्ट अलग हो सकता था? सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ ufc के लाइट वेट चैंपियन ने अरमान सारूकियन, जो कि शायद अगले कंटेंडर हो सकते हैं लाइट वेट टाइटल के लिए, उनका रिप्लाई करा है। काफी टाइम से अरमान सारूकियन ट्रोल और ट्रैश टॉक कर रहे हैं इस्लाम महाचेव की तरफ और इस्लाम महाचेव ने फाइनली उस चीज़ का रिप्लाई करा है। सब कुछ इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले आप सब वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ufc कॉम्बैट स्पोर्ट्स का ऐसा ही कंटेंट हिंदी में एंजॉय करने के लिए। तो भाई अभी कुछ हफ्ते पहले सेकंड जून को यहाँ पर UFC 302 में एक बहुत बड़ी टाइटल फाइट हुई थी, जिसमें इस्लाम महाचेव और Dustin Poirier की फाइट हुई थी। और UFC 302 की टाइटल फाइट ऐसी थी, इस्लाम महाचेव की हमको पता है फाइट्स हमेशा वन साइडेड विक्ट्री होती है, काफी डोमिनेटिंग परफॉर्मेंस होती है, बट इस फाइट के अंदर Dustin Poirier ने अपनी तरफ से काफी अच्छी फाइट पुटअप करी। हालांकि वो उस फाइट को जीत नहीं पाए थे, राउंड फाइव में उनका सबमिशन हो गया था, बट यहाँ पर उन्होंने काफी अच्छी फाइट पुटअप करी और शायद इस्लाम महाचेव को उनके कैरियर की सबसे टफेस्ट फाइट भी Dustin Poirier ने इस फाइट के अंदर दी। कुछ दिनों पहले Dustin Poirier ने इस फाइट के ऊपर एक इंटरव्यू दिया एरियल हेलवानी को, और एरियल हेलवानी को इंटरव्यू के अंदर उन्होंने ये रिवील करा कि फाइट कैंप से जाने से पहले उनको यहाँ पर इंजरी हो गई थी और वो रिब्स की इंजरी थी उनकी फाइट कैंप के अंदर। अगर आप सबको नहीं पता है तो हर फाइटर अपनी फाइट से पहले एक फाइट कैंप करता है। अब इस फाइट कैंप के अंदर बहुत रिगरस ट्रेनिंग होती है और जो उसका अपोनेंट होता है उसके अकॉर्डिंग एक ट्रेनिंग करी जाती है और एट टू टेन वीक्स का फाइट कैंप हर फाइटर करता है, बेसिकली दो ढाई महीने का हर अपनी फाइट से पहले। जैसे ये बड़े बड़े ufc फाइटर्स ऐसे फाइट कैंप्स करते हैं। और Dustin Poirier का कहना था कि उनके फाइट कैंप के हाफ वे थ्रू में कि यहाँ पर रिब्स की इंजरी आ चुकी थी, जिसके कारण उन्होंने बचे हुए ट्रेनिंग कैंप में रेसलिंग प्रैक्टिस नहीं करी। अब ये चीज़ कहीं ना कहीं सही भी हो सकती है क्योंकि Dustin Poirier के यहाँ पर अपोनेंट इस्लाम महाचेव था और उनको अपनी रेसलिंग में काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्ट करना था और उन्होंने अपने बहुत ज़्यादा हैवी रेसलिंग अप्रोच लिया होगा फाइट कैंप के अंदर। इनफैक्ट यहाँ पर मटायस गामरोट जो कि लाइट वेट डिवीजन में एक बहुत अच्छे रेसलर माने जाते हैं, उनको भी बुलाया था Dustin Poirier ने इस्लाम महाचेव के अगेंस्ट ट्रेनिंग करने के लिए। बट यहाँ पर अगर आप सब फाइट को पूरी तरीके से क्लोजली एनालाइज करेंगे तो Dustin Poirier ने रेसलिंग के अंदर फेयरली अपना अच्छा ग्राउंड होल्डअप करा, अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई। जो प्रॉब्लम यहाँ पर Dustin Poirier की आई वो स्ट्राइकिंग के अंदर आई। स्ट्राइकिंग के अंदर Dustin Poirier ने अंडर परफॉर्म करा। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि अगर यहाँ पर इंजरी नहीं भी होती और अगर यहाँ पर Dustin Poirier पूरी हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट भी आते तो शायद मैच का रिजल्ट यही होता। और तो और भाई Dustin Poirier ने इंटरव्यू के अंदर ये चीज़ क्लियर करी है कि उन्होंने इस इंजरी को किसी भी तरीके से एज एन एक्सक्यूज नहीं बताया, उन्होंने बस ये चीज़ें रिवील करी कि उनके साथ जो फाइट कैंप में और ट्रेनिंग के टाइम पे हुआ है। और भाई हम सबको पता है कि Dustin Poirier जैसे फाइटर्स बहुत कम पुल आउट करते हैं और किसी भी फाइट को एज ए इंजरी के थ्रू भी वो फाइट कर सकते हैं। एमएमए एक ऐसा स्पोर्ट है भाई जिसमें आपको थोड़ी बहुत इंजरीज हर टाइम रहेगी। मैंने पर्सनली भी एमएमए ट्रेन करके देखा और इसके अंदर बहुत इंजरीज होती है क्योंकि जब आप रेसलिंग ग्रैपलिंग वाले एक्सचेंजेस करते हो आपकी कहीं ना कहीं जॉइंट्स थोड़े हाइपर एक्सटेंड हो गए, कहीं ना कहीं आप पे ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, जिसके कारण आपकी बॉडी का वेयर एंड टेयर ज़्यादा होता है और आपको इंजरी के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो कभी भी कोई भी फाइटर हंड्रेड परसेंट अपनी फुल हेल्थ में फाइट नहीं करता है। Dustin Poirier जैसे फाइटर्स फाइट को कैंसिल बहुत कम ही करते हैं। इनफैक्ट ये चीज़ को मैं काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करता हूँ कि फाइटर्स आजकल के टाइम पे पुल आउट्स कम करते हैं। एज अ फैन हम सबको काफ़ी ज़्यादा डिसहार्टनिंग होता है जब कोई फाइट ऐसे बिल्डअप होती है और फिर बीच में कैंसिल हो जाती है। डेफिनेटली ये चीज़ एज अ एक्सक्यूज़ भी नहीं यूज़ हो सकती है और इस्लाम मखाचेव की परफॉर्मेंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। लिटरली फाइट के अंदर दोनों फाइटर्स ने अपने अंदर के जो डॉग होता है उसको बाहर निकाला और फाइट जीतने की जो सबसे ज़्यादा विल थी वो यहाँ पर इस्लाम मखाचेव की थी और फाइव राउंड के अंदर उन्होंने गिव अप करवाया एक तरीके से डस्टिन पोरियर को, जो कि इस्लाम मखाचेव से कोई भी छीन नहीं सकता। कि आपका इस बारे में क्या सोचना है मुझे नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और तब तक इस्लाम मखाचेव ने यहाँ पर अपने लाइट वेट के अगले कंटेंडर अरमान सारूकियन को एक मैसेज भेजा है और उनका ये कहना है कि अरमान सारूकियन जो अपने इंटरव्यूज में हमेशा इस्लाम मखाचेव को करते रहते हैं और उनकी जो एक पाँच साल पहले पुरानी फाइट थी उसको मेंशन करते रहते हैं। अरमान सारूकियन ने ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि अरमान सारूकियन अपनी फाइट्स के थ्रू अटेंशन जनरेट नहीं कर पाते और उनको जब अटेंशन चाहिए होता है तो वो इस्लाम मखाचेव का नाम यूज़ करते हैं अपने इंटरव्यूज़ में। ऐसा इस्लाम मखाचेव ने रिप्लाई करा है अरमान सारूकियन को और इस्लाम मखाचेव ने यह भी बोला है कि वो अरमान सारूकियन को पाँच साल पहले भी हरा चुके थे और अब शायद उनको एक बार और यहाँ पर उनको हराना पड़ेगा और finally once and for all वो अरमान सारूकियन को शट ऑफ कर देंगे। मुझे तो ऐसा लगता है कि काफ़ी बेफिटिंग रिप्लाई यहाँ पर इस्लाम मखाचेव ने as a champion Arman Tsarukyan को दिया है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये चीज़ें यहाँ पर मोनोटोनस डेफिनेटली होने लगी थी। अरमान सारूकियन का ये भी कहना था कि UFC 302 में जो इस्लाम मखाचेव की परफॉर्मेंस थी वो काफ़ी वीक परफॉर्मेंस थी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्लोज फाइट्स होना ऐसा नहीं है कि आपकी वीक परफॉर्मेंस आ रही है। अब हम यहाँ पर एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि इस्लाम मखाचेव सारे फाइटर्स को ऐसा डोमिनेट करके हराएं, क्योंकि लाइट वेट डिवीजन में सारे फाइटर्स बहुत तगड़े हैं। हबीब का जो फाइटिंग स्टाइल था वो बहुत अलग था, उस टाइम पे सारी चीज़ें नई थी। दागिस्तानी रेसलिंग को भी अब नए नए कोचेस फिगर आउट कर रहे हैं, तो डेफिनेटली सारी चीज़ों को यहाँ पर कैचअप किया जाएगा। और भाइयों हम सबको एक चीज़ तो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी कि Islam Makhachev as a champion her fight को एक बैंगर फाइट बनाते हैं, हर फाइट उनकी एक इंटरेस्टिंग फाइट होती है, कोई भी फाइट बोरिंग नहीं जाती है एज कंपेयर टू बाकी सारे fighters. Islam Makhachev as a champion भी बहुत सारे रिस्क लेता है, जो कि एज अ चैंपियन बहुत फाइटर्स नहीं लेंगे। Islam Makhachev for the kill जाते हैं in a fight, Islam Makhachev chances लेके फाइट को फिनिश करने जाते हैं, जो कि एक बहुत ही कमेंडेबल चीज़ है और हम सबको इस चीज़ को रिस्पेक्ट करना चाहिए। दागिस्तानी फाइटर्स की यूजुअली जो फाइट को ऐसा बोला जाता है बोरिंग होती है। इस्लाम मखाचेव की तो पर्सनली मैंने बहुत टाइम से कोई बोरिंग फाइट नहीं देखी है। कि मुझे ऐसा लगता है कि अरमान सारूकियन को उनका टाइटल शॉट मिल जाएगा लाइट वेट डिवीजन में और ये फाइट देखने वाली होगी कि अरमान सारूकियन जो इतनी ट्रैश टॉक कर रहे हैं वो फाइट के अंदर उसको बैकअप कर पाते हैं कि नहीं। बाकी आपके हिसाब से अगर ये फाइट होती है इस्लाम मखाचेव वर्सेस अरमान सारूकियन तो कौन जीतेगा, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलता हूँ आप सबको नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। Bye bye.